हेलो बच्चों, हम लिमिट्स का पूरा टॉपिक पढ़ चुके हैं। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे कंटिन्यूटी। देखो कंटिन्यूटी का मतलब सिंपल सा क्या होता है मैं आपको ये बता देता हूँ कि जैसे मान लो किसी भी फंक्शन का हम ग्राफ बनाते हैं, मान लो हमने एक फंक्शन का ग्राफ बनाया और वो ग्राफ ऐसा आ गया, ठीक है, तो अपने पूरे डोमेन के अंदर वो ग्राफ है ना कहीं पे भी ब्रेक नहीं हुआ, कहीं पे भी ब्रेक नहीं हुआ, कंटिन्यूस ग्राफ चल रहा है, मतलब कि हम बिना पेन को उठाए इस पूरे ग्राफ को ड्रॉ कर सकते हैं। इस फंक्शन को हम क्या बोलते हैं, एक कंटिन्यूस फंक्शन का ग्राफ बोलते हैं। ये कैसा होता है बेटे, कंटिन्यूस फंक्शन होता है। लेकिन मैथमेटिकली हम किसी फंक्शन को कंटिन्यूस कैसे प्रूव करेंगे, डेफिनेशन देख लो सिर्फ आप एक डेफिनेशन। इस डेफिनेशन के ऊपर हम सारे के सारे क्वेश्चन सोल्व करने वाले हैं कि एक फंक्शन को हम कंटिन्यूस कब बोलेंगे। जैसे हमने लिमिट निकाली थी, हमने क्या की थी बच्चों, लिमिट निकाली थी, limit x goes to a f of x. मान लो हम फंक्शन की कंटिन्यूटी चेक करना चाहते हैं किसी इंटरवल के अंदर या किसी एक पॉइंट के ऊपर कि उस पॉइंट पे फंक्शन कंटिन्यूस है या नहीं, तो इसका क्या मतलब होता है, उस फंक्शन की जो लिमिट आएगी x is equal to a पे और x is equal to a के ऊपर उस फंक्शन की जो वैल्यू आएगी एग्जैक्ट वैल्यू, वो दोनों क्या होनी चाहिए बच्चों, सेम होनी चाहिए, ठीक है। तब हम क्या बोलेंगे, वो फंक्शन कंटिन्यूस है। अगर ऐसा हो जाता है then f x is said to be continuous at x is equal to a. A point के ऊपर हम उस फंक्शन को क्या बोलेंगे, कंटिन्यूस। अगर उस पॉइंट के ऊपर उस फंक्शन की लिमिट और फंक्शन की डायरेक्ट वैल्यू दोनों क्या आ जाए बच्चों, इक्वल आ जाए, ठीक है, तो ये कंटिन्यूस फंक्शन की डेफिनेशन होती है। उसके बाद कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं जो हमेशा कंटिन्यूस होते हैं, सम कंटिन्यूस फंक्शंस, मतलब ये चीजें अगर आप याद रखोगे ना तो कंटिन्यूटी के क्वेश्चन को सोल्व करने में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं जिनका ग्राफ कभी ब्रेक होता ही नहीं। कौन कौन से? सबसे पहले पॉलिनोमियल फंक्शन। कौन से होते हैं बच्चों? Polynomial functions. Polynomial function का मतलब क्या, जैसे कि मान लो एफ एक्स आपका हो गया एक्स, आपका हो गया two x, three x plus five, three x square minus nine है, डिग्री कितनी भी हो बट वो एक एक्स में पॉलिनोमियल होने चाहिए, ठीक है, ऐसे करके ये सारे के सारे फंक्शन क्या होते हैं, हमेशा पॉलिनोमियल होते हैं। दूसरे मॉडुलस फंक्शन, मॉडुलस फंक्शन कौन से होते हैं बच्चों, जैसे y is equal to आपका आ जाए mod of x, y equal to आ जाए mod of x plus five, mod of two x minus five, है ना। इस तरह के फंक्शन जब भी आएंगे वो हमेशा क्या होंगे, कंटिन्यूस होंगे। तीसरे फंक्शन बच्चों ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन।
अपने डोमेन के अंदर ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन क्या होते हैं? कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन, सभी की हम बात नहीं कर रहे, जैसे टेन एक्स का ग्राफ तो ब्रेक हो जाता है ना at x is equal to pi by two, उसकी वैल्यू क्या आ जाती है? इनफाइनाइट आ जाती है। जैसे साइन फ़ंक्शन है, कोसाइन फ़ंक्शन है, ये हमेशा क्या होते हैं बच्चों? कंटिन्यूस होते हैं, हमेशा कंटिन्यूस, इनका ग्राफ कभी भी ब्रेक नहीं होता। फिर आपका आता है एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन। एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन जैसे y is equal to e raise to power x है, three raise to power x है, five raise to power x है, ये ग्राफ हमेशा क्या होते हैं? कंटिन्यूस होते हैं। फिर आपका आता है लॉगरिथमिक फ़ंक्शन, जैसे y is equal to आपका क्या है? log x है, ये फ़ंक्शन हमेशा आपको क्या मिलेगा बच्चों? कंटिन्यूस मिलेगा। कुछ फ़ंक्शन आप देखते ही बता देना कि ये कैसे होते हैं, कंटिन्यूस होते हैं। फिर दूसरा कॉन्सेप्ट आप समझो, algebra of continuous functions. Algebra of continuous function का मतलब ये होता है, अलजेब्रा के अंदर हम क्या पढ़ते हैं कि किन्हीं दो फ़ंक्शन को या किन्हीं दो नंबर्स को हम ऐड कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो वैसे ही मैं आपको बता रहा हूँ, अगर मान लो एक फ़ंक्शन एफ एक्स है, वो किस किस से बना है मिलके f one x plus f two x से, मतलब कि एक फ़ंक्शन एफ एक्स है वो दो फ़ंक्शन का सम है, और ये फ़ंक्शन भी कैसा है बच्चों? कंटिन्यूस है, और ये फ़ंक्शन भी कैसा है? कंटिन्यूस है। तो हम कहेंगे ये पूरा फ़ंक्शन एफ एक्स जो होगा ना, वो भी क्या होगा? हमेशा कंटिन्यूस होगा, ये प्लस हो चाहे माइनस हो, ठीक है। यानी मैं ये कहना चाहता हूँ कि दो कंटिन्यूस फ़ंक्शन की आप मल्टीप्लाई कर दो या डिवीजन कर दो या एडिशन कर दो या सब्ट्रैक्शन कर दो, जो नया फ़ंक्शन बन के आएगा ना वो भी हमेशा क्या होगा? कंटिन्यूस होगा। जैसे एक एग्जांपल से समझाता हूँ, एफ एक्स इक्वल टू है x plus mod of three x minus nine. आप मुझे ये बताओ ये कैसा फ़ंक्शन है? पॉलिनोमियल फ़ंक्शन है ना। अगर पॉलिनोमियल फ़ंक्शन हमेशा क्या होता है बताओ? कंटिन्यूस होता है, ये मैंने आपको बताया। ये फ़ंक्शन कैसा है? मॉडुलस फ़ंक्शन है, ये भी हमेशा क्या होता है? कंटिन्यूस होता है। तो इन दोनों का सम यानी कि ये एफ एक्स, ये हमेशा क्या होगा? कंटिन्यूस होगा। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दो कंटिन्यूस फ़ंक्शन का जो सम होता है ना, वो भी हमेशा क्या होता है? कंटिन्यूस होता है, चाहे ये प्लस का साइन आ जाए चाहे क्या आ जाए बच्चों, माइनस का साइन आए। तो पहला आपको समझ आ गया कंटिन्यूस फ़ंक्शन का सम। फिर दो कंटिन्यूस फ़ंक्शन की बच्चों क्या प्रोडक्ट, जैसे एफ एक्स दो फ़ंक्शन की प्रोडक्ट है जी एक्स और एच एक्स की, और यहाँ पे मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि ये वाला फ़ंक्शन भी कंटिन्यूअस है, ये वाला फ़ंक्शन भी कंटिन्यूअस है, तो यहाँ पे एफ एक्स भी क्या हो जाएगा आपका फ़ंक्शन कंटिन्यूअस हो जाएगा। आप समझ रहे हो मेरी बात? तो इस तरीके के कॉन्सेप्ट को हम बहुत ज़्यादा यूज करने वाले हैं कि ये फ़ंक्शन हमेशा कंटिन्यूअस होते हैं और उनका एल्जेब्रा। फिर जो डिसकंटिन्यूअस फ़ंक्शन होते हैं, कौन से होते हैं बच्चों? डिसकंटिन्यूअस फ़ंक्शन होते हैं। ये आपको हमेशा ध्यान रखने हैं कि ये फ़ंक्शन कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो हमेशा क्या होंगे? डिसकंटिन्यूअस। जैसे मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि limit x goes to three और ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन है, ये लिमिट क्या एग्जिस्ट करती है क्या? आपको पता है ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। जब लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती तो आप कैसे कहोगे कि लिमिटिंग वैल्यू और फ़ंक्शन की वैल्यू, जैसे ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, लेकिन आप ये बताओ अगर फ़ंक्शन आपका है greatest integer x, f of three कितना होगा? ये थ्री हो जाएगा ना। ये वैल्यू तो एग्जिस्ट करती है बट लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। इसका मतलब फ़ंक्शन कैसा हो गया बच्चों? फ़ंक्शन is discontinuous. क्या हो गया फ़ंक्शन बच्चों? डिसकंटिन्यूअस हो गया। किस पॉइंट पे? At x is equal to three. Three पे डिसकंटिन्यूअस हुआ है। बाकी के लिए क्या? थ्री के अलावा जितने भी पॉइंट बनते हैं three point one, three point two, four, nine, minus nine, उन पे ये फ़ंक्शन कैसा होगा हम नहीं कह सकते। लेकिन हम ये तो कह सकते हैं ना कि f x is always discontinuous, ये फ़ंक्शन कंटिन्यूअस नहीं होगा या फिर डिसकंटिन्यूअस होगा। कहाँ पे? At all integral value of x. हमने कॉन्सेप्ट सीखा था ना लिमिट के अंदर भी कि x की कोई भी इंटीग्रल वैल्यू हो, सिर्फ थ्री नहीं बल्कि फोर हो, फाइव हो, माइनस फाइव हो, इन सभी के ऊपर ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन आपका क्या होता है बच्चों? डिसकंटिन्यूअस होता है। ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन कराता हूँ। देखो क्वेश्चन के जरिए आपको सारा कॉन्सेप्ट समझ आएगा। पहला क्वेश्चन क्या है? ये फ़ंक्शन है, डेफिनेशन दे रखी है, एफ एक्स की वैल्यू थ्री होगी कब? जब एक्स जीरो नहीं होगा, और फोर होगी कब? जब एक्स जीरो होगा। इसका मतलब पता है क्या होता है? इसका मतलब ये होता है बच्चों कि एफ की वैल्यू फोर होगी जब एक्स जीरो होगा, यानी कि एफ जीरो कितना है? फोर है। एक तो फ़ंक्शन की आप क्या निकाला करो, डायरेक्ट वैल्यू निकाला करो x is equal to zero पे, और एक उसकी क्या निकालो फिर आप लिमिट निकालो, किसके ऊपर बच्चों? जीरो के ऊपर एफ एक्स। और ये क्या है? जस्ट ए मिनट, फ़ंक्शन बच्चों, फ़ंक्शन क्या है यहाँ पे बताओ? एक्स गोज टू जीरो और ये फ़ंक्शन आपका क्या बनेगा? देखो एक्स गोज टू जीरो का मतलब होता है एक्स एग्जैक्ट जीरो नहीं है, या जीरो से थोड़ा कम या जीरो से थोड़ा ज्यादा, मतलब कि जीरो के इक्वल नहीं है। तो फ़ंक्शन की वैल्यू क्या? थ्री। ये तो कांस्टेंट है और कांस्टेंट फ़ंक्शन की लिमिट क्या होती है? वो सेम वैल्यू रहेगी। तो देखो लिमिट तो है थ्री, लेकिन फ़ंक्शन की डायरेक्ट वैल्यू है कितनी? फोर। इसका मतलब ये हुआ X goes to zero पे फ़ंक्शन की जो लिमिटिंग वैल्यू है और जो फ़ंक्शन की एग्जैक्ट वैल्यू है वो दोनों आपस में इक्वल नहीं है। तो हम कहेंगे बच्चों so f x is not continuous at x is equal to zero. अच्छा ज़ीरो पे तो आपने कह दिया कि ये कंटिन्यूस नहीं है, not continuous at x is equal to zero, but अगर आपसे इस क्वेश्चन में ये पूछ लिया जाए कि कंटिन्यूस कहाँ है, कहाँ पे कंटिन्यूस है, where f x is continuous, तो ज़ीरो के ऊपर आपने प्रूव कर दिया कि ये कंटिन्यूस नहीं है, तो ये सभी वैल्यूज के लिए all values of x except zero, zero को छोड़ के बाकी सभी वैल्यूज पे ये फ़ंक्शन कैसा है बच्चों, कंटिन्यूस है। यानी कि रियल नंबर के सेट में से आप ज़ीरो को हटा दो तो बाकी जितनी भी वैल्यू बचेगी ना इस सेट में, उन सभी पे ये फ़ंक्शन क्या है, कंटिन्यूस है। बट किस पे कंटिन्यूस नहीं है, x equal to zero के ऊपर। अब देखो ये क्वेश्चन, इसमें क्या कहता है, ये फ़ंक्शन कहता है डिसकंटिन्यूअस है कहाँ पे, x equal to zero पे, फाइव पे, माइनस थ्री पे, कहाँ पे? मैं तो कहता हूँ कहीं पे डिसकंटिन्यूअस है ही नहीं। ये कैसा फ़ंक्शन आप खुद सोचो, ये कैसा फ़ंक्शन है बच्चों, it is a polynomial function. ये कैसा फ़ंक्शन है, पॉलिनोमियल फ़ंक्शन है। और मैंने क्या बताया था, जितने भी फ़ंक्शन पॉलिनोमियल्स होते हैं वो सारे के सारे हमेशा क्या होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं। तो ये कहता है डिसकंटिन्यूअस कहाँ पे है, मैं कहता हूँ डिसकंटिन्यूअस होता ही नहीं है, तो नन ऑफ these इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ क्या, it is continuous for all x belongs to R. X की कोई भी रियल वैल्यू ले लो, ठीक है, क्योंकि इसका डोमेन क्या होता है, रियल नंबर का सेट होता है, हमेशा ये फ़ंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। थर्ड क्वेश्चन देखो, अब यहाँ से अच्छे क्वेश्चन होने स्टार्ट हो गए। आपको ये फ़ंक्शन कंटिन्यूअस दे रखा है x equal to pi by two पे, आपको के की वैल्यू निकालनी है। पता है क्या किया करो, हर क्वेश्चन में जिस पॉइंट पे फ़ंक्शन कंटिन्यूअस है उस पॉइंट पे आप क्या निकाल लो, फ़ंक्शन की वैल्यू निकाल लो, लिमिटिंग लिमिटिंग वैल्यू निकाल लो और उसकी एग्जैक्ट वैल्यू, और दोनों को क्या पुट कर दो बच्चों, इक्वल। एग्जैक्ट वैल्यू तो कितनी है बताओ, इसका क्या मतलब है इस लाइन का कि f of pi by two कितना है आपका, थ्री है। अब आप क्या निकालोगे, limit, limit x goes to pi by two f x, function क्या यूज करोगे, k into cos x upon pi minus two x. ये के तो कांस्टेंट है, इसको तो निकालो बाहर। अब लिमिट के हमने इतने सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस किए हैं, उससे आपको ये लिमिट तो निकालनी आती है, है ना। ये कौन सी फॉर्म है, ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म है। अगर ये ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म है बच्चों तो लोपिटल रूल लगा दो, डेरिवेटिव कर रहा हूँ मैं, कोस का माइनस साइन और नीचे कितना आ जाएगा आपका माइनस टू, यानी कि के इंटू साइन बाय, देखो एक्स को पाई बाय टू पुट करो, माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, Sine pi by two और टू तो है ही नीचे, साइन पाई बाय टू कितना होता है बच्चों? वन। तो लिमिट कितनी आ गई? के बाय टू। और मैंने क्या कहा था, जो फ़ंक्शन की लिमिट आए उसको इसकी एग्जैक्ट वैल्यू के इक्वल पुट कर दिया करो, ठीक है। के बाय टू को किसके इक्वल पुट करो? थ्री। के कितना आ जाएगा बच्चों? सिक्स। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं कि आपको फ़ंक्शन कंटिन्यूस गिवन होगा किसी पॉइंट पे और आपको किसी कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी होगी। जैसे ये क्वेश्चन है, देखो आपको फ़ंक्शन कंटिन्यूस दे रखा है, ए और बी की वैल्यू बताओ, कंटिन्यूस दे रखा है, इसका मतलब कुछ नहीं कह रखा ना कि किस पॉइंट पे, तो मतलब कि हर एक पॉइंट पे ये फ़ंक्शन कैसा है बच्चों? कंटिन्यूस है। लेकिन हम किस किस पे कंटिन्यूटी चेक करेंगे, आप ध्यान से देखो। एक तो टू के ऊपर, क्योंकि टू से छोटी के लिए भी वैल्यू दे रखी है मेरे को फ़ंक्शन की, और टू से बड़ी के लिए भी, और एक टेन से छोटी के लिए भी दे रखी है, टेन से बड़ी के लिए भी दे रखी है। तो हम दो पॉइंट पे कंटिन्यूटी चेक करेंगे बच्चों, किस पे? At x is equal to two और at x is equal to three. तो कंटिन्यूटी चेक करने के लिए पहले क्या निकालो? लिमिट। और लिमिट भी क्या निकालनी पड़ेगी यहाँ पे? लेफ्ट हैंड लिमिट अलग और राइट हैंड लिमिट अलग। मैं कहता हूँ पहले निकाल दो left hand limit. Limit x goes to two minus f x. देखो x जब टू से छोटा होगा तो फ़ंक्शन की वैल्यू क्या होगी बताओ? फाइव। तो इसका आंसर कितना आ गया? फाइव, क्योंकि कांस्टेंट फ़ंक्शन है। राइट हैंड लिमिट निकालो, राइट हैंड लिमिट जब x की वैल्यू टू से बड़ी हो, देखो x जब टू से बड़ा होगा तो फ़ंक्शन क्या होगा आपका बच्चों? ए एक्स प्लस बी, और x को टू पुट करो यानी कि टू ए प्लस में बी। अब आप मेरे को बताओ अगर फ़ंक्शन कंटिन्यूस है तो ये लिमिट तो दोनों इक्वल होनी चाहिए, क्योंकि तभी तो लिमिट एग्जिस्ट करेगी। इसका मतलब टू ए प्लस बी की वैल्यू कितनी होगी? फाइव। अच्छा आप एग्जाम में इतना थोड़े लिखोगे, एग्जाम में तो आप सीधा इस फाइव को इक्वल पुट कर देना इसके, और x को क्या पुट कर देना? टू, बस इतना कह रहा हूँ मैं, ठीक है। X इक्वल टू थ्री नहीं, ये मैंने यहाँ पे थ्री गलती से लिख दिया, इसको कितना लिखना चाहिए था मेरे को? टेन, है ना। टेन के ऊपर चेक करेंगे। Left hand limit, limit x goes to ten minus, और फ़ंक्शन देखो x जब टेन से छोटा है तो फ़ंक्शन क्या होगा बच्चों आपका? ए एक्स प्लस में बी। x को टेन ही पुट करेंगे तो कितना आ गया आपका? टेन ए प्लस में बी, ये आ गया। Right hand limit, limit x goes to ten plus, function क्या यूज करेंगे बच्चों? ट्वेंटी वन, तो ये आपका कितना आ गया? ट्वेंटी वन, और ये दोनों क्या रख दो? लिमिट इक्वल। इक्वल क्यों रख रहा हूं मैं? क्योंकि फ़ंक्शन कंटिन्यूअस है at x equal to ten. एक ये इक्वेशन, एक ये इक्वेशन बताओ, दोनों को सोल्व करके ए और बी की वैल्यू आ जाएगी ना। ए और बी की जो वैल्यू आएगी वही आपका आंसर होएगा। सोल्व कर लो, ये कितना है आपका? Two a plus b is equal to five, minus करो eight a equal to sixteen, a कितना आ गया बच्चों? टू आ गया। ए अगर टू आ गया तो बी कितना आ जाएगा? वन, तो टू कोमा वन आपका क्या आ जाएगा? आंसर आएगा। बहुत आसान क्वेश्चन है।
इसमें देखो एफ एक्स आपको कंटिन्यूस दे रखा है एक्स इक्वल टू टू पे, तो एल की वैल्यू बताओ। एक्स इक्वल टू टू पे बच्चों कंटिन्यूस है तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो यहाँ से निकल जाएगी और राइट हैंड लिमिट यहाँ से निकल जाएगी, और दोनों की वैल्यू क्या पुट कर दो, इक्वल, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट। लेकिन इतना लिखने की जरूरत नहीं है, आप लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए ये फंक्शन यूज करोगे बट एक्स को तो टू ही पुट करोगे ना, तो कितना आएगा बताओ, three into two minus four, और यहाँ पे भी एक्स को कितना पुट करो, टू, तो ये कितना आ गया आपका two is equal to four plus L, तो एल की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी आपकी, माइनस टू, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। खत्म क्वेश्चन। अब देखो बच्चों इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है आपको, ये फंक्शन कंटिन्यूस दे रखा है आपको एक्स इक्वल टू जीरो पे, तो आपको नॉन जीरो वैल्यू बतानी है के की, यानी कि के की ऐसी वैल्यू बताओ जो खुद जीरो ना हो। तो मैं वही सीधा कर रहा हूँ, लिमिट पुट करके पहले मैं क्या निकाल लेता हूँ, इसकी लिमिट निकालता हूँ एक्स गोज टू जीरो। तो फंक्शन क्या यूज करेंगे, टेन के एक्स और अपॉन में एक्स। देखो लेस देन इक्वल टू दे रखा है, मतलब ये कौन सी लिमिट है, लेफ्ट हैंड लिमिट है, ठीक है, ये लेफ्ट हैंड लिमिट है। के की वैल्यू, अच्छा के एक्स है तो नीचे क्या बना लो बच्चों, के बना लो, और ऊपर भी क्या किससे मल्टीप्लाई करते हो, के से, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा बताओ, के इंटू वन यानी कि के आ गया क्या, ये तो आप सब जानते हो, इसका आंसर क्या आ गया, के। ये कौन सी लिमिट है बच्चों, लेफ्ट हैंड लिमिट। अब निकालो राइट हैंड लिमिट, जब x zero से क्या होगा, बड़ा, तो यानी कि थ्री एक्स प्लस में टू के स्क्वायर, एक्स को तो जीरो ही पुट करोगे ना, तो कितना आ गया आपका टू के स्क्वायर। तो ये दोनों वैल्यू क्या रख दो, इक्वल, क्योंकि लिमिट तो एग्जिस्ट करनी चाहिए ना, तभी तो फंक्शन कंटिन्यूस होगा। एक तरफ ले आओ इसको, के कॉमन लो, तो के की वैल्यू या तो क्या हो सकती है जीरो और या क्या हो सकती है वन बाय टू। तो जीरो हो नहीं सकती क्योंकि क्या पूछा इसने, नॉन जीरो वैल्यू, तो आंसर कितना आ गया वन बाय टू। आप एग्जाम में कुछ नहीं इतना करोगे, बस इस, इसकी लिमिट निकालो जब एक्स को जीरो पुट करोगे तो क्या आएगा बच्चों, के आएगा। इसकी लिमिट निकालो, इसकी वैल्यू निकालो जब एक्स को जीरो पुट करोगे तो ये जीरो, ये कितना आ गया टू के स्क्वायर। एग्जाम में तो इतना लिखना है और क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये इतना मैं लिख रहा हूँ आपको समझाने के लिए। ये क्वेश्चन देखो, इसमें ये फंक्शन कंटिन्यूस है बच्चों जीरो, बच्चों जीरो के ऊपर, के की वैल्यू बताओ, जीरो के ऊपर कंटिन्यूस है। देखो ये जीरो से छोटा है एक्स, मतलब ये लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए काम आ जाएगा ये फंक्शन। ये जीरो से बड़ा है फंक्शन एक्स की वैल्यू, तो ये राइट हैंड लिमिट के लिए काम आ जाएगा। और दोनों वैल्यू को क्या रख दो, इक्वल रख दो। इसमें तो आप एक्स को डायरेक्ट ही जीरो पुट कर देना, तो ये zero plus zero minus two ये आ गई। हाँ, इसमें अगर आप एक्स को डायरेक्ट जीरो पुट करोगे ना तो जीरो बाय जीरो फॉर्म बन रही है। तो आप क्या करो, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालने के लिए थोड़ा सा सोल्व कर लो इसको, ठीक है।
बताओ, जब भी ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बनती है तो हम क्या लगाते हैं? लोपिटल या फिर रैशनलाइजेशन। रैशनलाइजेशन से हो सकता है थोड़ा क्वेश्चन लेंथी हो जाए तो हम लोपिटल यूज़ कर लेते हैं। क्या होगा इसका डेरिवेटिव बताओ? One by two one plus k x, और इसका डेरिवेटिव क्या हो गया बच्चों? के हो गया, यही होता है। Minus one by two one minus k x, और इसका डेरिवेटिव कितना हो गया? माइनस के, और एक्स का डेरिवेटिव हो गया बच्चों वन। तो अब आप एक्स को पुट कर दो ज़ीरो, एक्स को बच्चों ज़ीरो पुट करोगे तो k by two plus k by two कितना हो गया बताओ? के हो गया ना, के हो गया। तो ये वैल्यू बताओ आप मेरे को किसके इक्वल है? माइनस टू के, क्योंकि जब आप राइट हैंड लिमिट निकालोगे तो इसका आंसर कितना आएगा? Minus two. Left hand limit का आंसर आया आपका कितना? के। तो के की वैल्यू किसके इक्वल होनी चाहिए? माइनस टू के, और यही आपके इस क्वेश्चन का आंसर है। अब ये देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सेम क्वेश्चन कंटिन्यूअस है फंक्शन पाई बाय फोर पे, तो ए बताना है आपको ए। तो मैं कहता हूँ एक फंक्शन की लिमिट और एक फंक्शन की डायरेक्ट वैल्यू दोनों क्या होनी चाहिए? इक्वल। डायरेक्ट वैल्यू तो कितनी है? ए। लिमिट हम निकाल लेते हैं, limit x goes to pi by four, तो फंक्शन ये यूज करोगे ना, one minus root two sine x upon pi minus four x. अब बताओ ये कौन सी फॉर्म है? ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म। अगर ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बन रही है तो आप लोपिटल लगा दो, minus root two sine x का डेरिवेटिव बच्चों क्या होता है? कोस एक्स, पाई का डेरिवेटिव ज़ीरो, ये कितना हो गया? माइनस फोर, यानी कि एक्स को क्या पुट कर दो आप? Pi by four, minus minus cut जाएगा आपका, तो ये क्या आ गया? कोस पाई बाय फोर, ये रूट टू होता है, ये कट गया, तो आंसर कितना आ गया फाइनली? वन बाय फोर। अब मैं कहता हूँ इस वन बाय फोर को किसके इक्वल लिख दो? इस ए के इक्वल। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? वन बाय फोर। ये इस क्वेश्चन का आंसर है। सेम क्वेश्चन ये है, x इक्वल टू वन के ऊपर ये फंक्शन कंटिन्यूस है, तो आप क्या करो, यहाँ पे भी x को वन पुट करो, यहाँ पे भी x को वन पुट करो, और दोनों को क्या रख दो? इक्वल, क्योंकि ये किसके लिए काम आएगी? लेफ्ट हैंड लिमिट। ये फंक्शन किसके लिए काम आएगा? राइट हैंड लिमिट। दोनों की वैल्यू क्या रख दो? इक्वल। तो यहाँ पे देखो x को पुट करो वन, और यहाँ पे भी x को पुट करो बच्चों वन, तो a कितना आ गया बताओ? टू आ गया। ओरल क्वेश्चन होते हैं ऐसे ऐसे तो, ठीक है। ये भी आसान क्वेश्चन है, आपको कंटिन्यूस दे रखा है फंक्शन वन के ऊपर, तो m बताना है, तो यहाँ पे पुट करो x की वैल्यू बच्चों वन पुट करो यहाँ पे भी, और x की वैल्यू वन पुट करो यहाँ पे भी, तो m कितना आ गया आपका? टू आ जाएगा। खत्म क्वेश्चन। ये कहता है f x equal to x square continuous है कहाँ पे, मुझे ये बताओ, ये कैसा फंक्शन है? एक पॉलिनोमियल फंक्शन है ना, और पॉलिनोमियल फंक्शन मैंने बताया था क्या होता है, ऑलवेज कंटिन्यूस होता है, मतलब कि हर जगह कंटिन्यूस होता है, ठीक है, हर जगह कंटिन्यूस है, तो for all values of x ये कंटिन्यूस है।
इस क्वेश्चन में देखो, वही कहता है कि एफ एक्स कंटिन्यूस है वन के ऊपर, तो बताओ ये क्या होगा। एफ एक्स अगर वन के ऊपर कंटिन्यूस है तो हम क्या करें। पहले आप है ना लिमिट निकालो इसकी, बाद में बात करेंगे बाकी सारी। X square minus one upon x minus one, ये जीरो बाय जीरो फॉर्म है, या फिर इसको फैक्टराइज कर दो, x minus one x plus one upon x minus one. X को वन पुट करोगे बच्चों तो कितना आ गया टू। अच्छा, फंक्शन की डायरेक्ट वैल्यू भी तो कितनी है, टू है ना। मैं ये कहता हूँ एफ एक्स अगर if f x is equal to this then at x is equal to one f x is continuous. तो ये आपको चेक करना था कि कंटिन्यूस है या फिर नहीं है। तो बच्चों ये क्या है, फंक्शन कंटिन्यूस है किसके ऊपर, x is equal to one के ऊपर, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बहुत आसान क्वेश्चन है। ये x is equal to zero के ऊपर क्या दे रखा है, कंटिन्यूस, तो के बताओ। तो आप बताओ ऊपर से, ऊपर वाले फंक्शन की हेल्प से लिमिट निकाल लो, और ये इसकी क्या है बच्चों, एग्जैक्ट वैल्यू आपको दे रखी है, ये वन की जगह क्या कर लो, जीरो है, ठीक है। ये टाइपिंग मिस्टेक है, ये जीरो कर लो। तो लिमिट निकालो आप, limit x goes to zero f x, और एफ एक्स क्या है बच्चों ये, अब ये क्वेश्चन तो हम लिमिट में कर चुके हैं ना, इसका आंसर कितना आएगा बच्चों, वन बाई थ्री, और वन बाई थ्री जो लिमिटिंग वैल्यू आई है उसको किसके इक्वल पुट कर दो, इस एग्जैक्ट वैल्यू के। तो थ्री के equal to one by three, तो के कितना आ गया बच्चों, वन बाई नाइन। यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये देखो बिल्कुल आसान क्वेश्चन, वही आपको x इक्वल टू जीरो, यहाँ पे भी क्या कर लो आप, जीरो कर लो। पहले क्या निकालो, लिमिट निकाल लो, limit x goes to zero. अब आप मुझे बताओ, मैंने कितने बार क्वेश्चन में ये बताया है लिमिट में कि इसका आंसर डायरेक्ट लिख दो कितना, वन बाय टू, और ये वन बाय टू किसकी वैल्यू होती है बच्चों, इस डायरेक्ट वैल्यू के। तो के कितना आ गया आपका, वन बाय सिक्स। ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। फिफ्टींथ क्वेश्चन देखो, कहता है के की किस वैल्यू के लिए ये फंक्शन कंटिन्यूस हो जाएगा, के की वैल्यू बताओ। तो वही कंटिन्यूस दे रखा है, तो आप लिमिट निकाल लो, limit x goes to two x square minus four upon x minus two, factorise कर लो, न्यूमरेटर के factor x minus two into x plus two, x minus two क्या हो जाएगा बच्चों, कैंसिल, और x को क्या पुट करो, टू पुट करो, फोर आ गया। तो ये जो k है बच्चों, k ये इस फोर के इक्वल होना चाहिए ना, तभी तो फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूस होगा। तो फंक्शन k की वैल्यू कितनी आ गई अपनी, फोर आ जाएगी।
अब ये देखो, कहता है वही के की वैल्यू बताओ जिसके लिए फ़ंक्शन कंटिन्यूस हो जाए किसके ऊपर? थ्री के ऊपर। तो थ्री के ऊपर फ़ंक्शन की वैल्यू कितनी है? के। तो के को किसके इक्वल रख दो बच्चों? इसकी लिमिट के इक्वल रख दो। और लिमिट आपको निकालनी है इस फ़ंक्शन की at x is equal to three. तो बताओ ये कौन सी फॉर्म है? ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म है, आप पुट करके देख लो। तो लोपिटल लगाओ, लोपिटल बच्चों लगाओगे, ऊपर डेरिवेटिव करोगे, ये आएगा, नीचे क्या आएगा? वन। एक्स को थ्री पुट करना, ये कितना आ गया? ट्वेल्व, यानी कि के की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? ट्वेल्व आ गई। जो फ़ंक्शन की लिमिटिंग वैल्यू है वही इसकी एग्जैक्ट वैल्यू के इक्वल होनी चाहिए, तभी फ़ंक्शन कंटिन्यूस होता है। ये तो डेफिनेशन होती है कंटिन्यूस फ़ंक्शन की। अब ये कहता है ये कंटिन्यूस है at x equal to zero पे, तो क्या बताओ कंटिन्यूस है तो हम बता देते हैं। ज़ीरो के ऊपर बच्चों अगर ये कंटिन्यूस है, देखो ये x क्या है, लेस देन ज़ीरो है। बच्चों जब x less than zero होता है तो मोड x कैसे ओपन होता है बताओ? माइनस एक्स के साथ ओपन होता है ना। क्या लिखोगे? Left hand limit x goes to zero minus, ये होती है, ये फ़ंक्शन लेंगे हम। और मोड x कैसे ओपन होगा बच्चों? माइनस एक्स के साथ। X से x cut गया तो आंसर कितना आ गया बच्चों? माइनस का k। ये माइनस के आ गया तो यहाँ पे राइट हैंड लिमिट आप निकालोगे, limit x goes to zero plus three, ये तो कांस्टेंट फ़ंक्शन है, कितना गया ये तो ये दोनों क्या होनी चाहिए? इक्वल। माइनस के की वैल्यू थ्री, तो ये आप कह दो के की वैल्यू क्या? माइनस थ्री, एक ही बात है। आंसर कितना आ गया बच्चों? के की वैल्यू माइनस थ्री आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। अब देखो एटीन्थ क्वेश्चन, फिर वही क्वेश्चन आ गया, कहता है के की वैल्यू वो बताओ, लैम्डा की वैल्यू बताओ जिससे कि ये फ़ंक्शन कंटिन्यूस बन सके। बच्चों ज़ीरो के ऊपर फ़ंक्शन की वैल्यू डिफाइन है ना, तो आप कंटिन्यूटी चेक करो at x is equal to zero. एक बार चेक करो बच्चों left hand limit, limit x goes to zero minus, zero से जब फ़ंक्शन x की वैल्यू छोटी होगी तो फ़ंक्शन कौन सा होगा? Lambda into x square minus x, but x को तो ज़ीरो ही पुट करोगे ना, तो बताओ ये तो क्या आ गया? ज़ीरो आ गया। और राइट हैंड लिमिट निकालना, राइट हैंड लिमिट जब x की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी हो, x को ज़ीरो पुट करोगे बच्चों तो ज़ीरो प्लस वन, ये तो वन आ गया। अब मुझे बताओ जब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट आपस में इक्वल है ही नहीं, लैम्डा की वैल्यू तो इस पे, लैम्डा की वैल्यू तो डिपेंड ही नहीं करती ना, कि जब x zero होगा तो ये जब चीज़ ज़ीरो बन गई तो लैम्डा तो चाहे कुछ भी हो, इसका मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल नहीं है। इसका मतलब ये होता है बच्चों लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती फ़ंक्शन की।
ज़ीरो पे ये जो लिमिट है ना, ये एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो मैं कहता हूँ अगर लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती तो उस फ़ंक्शन को कंटिन्यूस कह ही नहीं सकते। इसका मतलब हम कहेंगे f x is not continuous at x equal to zero. Continuous नहीं है तो लैम्डा की वैल्यू चाहे कुछ भी हो, तो आंसर क्या आ जाएगा अपना, नो वैल्यू ऑफ लैम्डा। आप कहने का मतलब ये है, एक बच्चे ने कहा सर इसमें ना लैम्डा आप थ्री पुट करके देखो, लो थ्री पुट कर दिया, जब x की वैल्यू ज़ीरो होगी तो जब ये पूरा ज़ीरो है तो लैम्डा थ्री बन भी जाएगा, तब भी इसको बताओ कंटिन्यूस कैसे बना देगा, क्योंकि लेफ्ट हैंड लिमिट तो हमेशा ही आपकी क्या आएगी बच्चों, ज़ीरो आएगी। तो लैम्डा को आप कुछ भी पुट कर लो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई ऐसी वैल्यू है ही नहीं लैम्डा की जो इस फंक्शन को कंटिन्यूस बना सके। ये मतलब है इस क्वेश्चन का। ये क्वेश्चन है के की वैल्यू बताओ जिससे ये फंक्शन क्या हो जाए बच्चों, कंटिन्यूस हो जाए। तो मैं सीधा तरीका आपको बता देता हूँ। लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए इसमें आप x को क्या पुट करो, टू पुट करो, है ना, डायरेक्ट पुट किया करो फाइव। राइट हैंड लिमिट के लिए इसमें पुट करो कितना, k को, x को टू, ये भी कितना आ गया फाइव। तो लेफ्ट और राइट हैंड लिमिट दोनों क्या आ गई बच्चों, इक्वल। तो फंक्शन कंटिन्यूस होगा कब, जब x इक्वल टू टू के ऊपर जो फंक्शन की वैल्यू है वही इसकी लिमिट के इक्वल हो, है ना। तो k की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, फाइव। अभी देखो ट्वेंटी क्वेश्चन, ये भी कहता है ये फंक्शन कंटिन्यूस है x इक्वल टू थ्री पे, तो a और b में एक रिलेशन बताओ। सिंपल सी बात है, देखो ये फंक्शन यूज कर लो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए, ये यूज कर लो राइट हैंड लिमिट के लिए, बट पुट तो x की वैल्यू थ्री करनी है ना, इसमें x को थ्री पुट करो, कितना आ गया बताओ, three into a plus one, इसमें x को थ्री पुट करो तो b इंटू थ्री प्लस में थ्री, तो बस यही आपका जो है ना आंसर आ जाएगा। तो three a minus three b और three minus one, three a minus three b is equal to कितना आ गया बच्चों, टू। ऑप्शन नंबर कौन सा है, ए। अब ये क्वेश्चन देखो, ये कहता है कि फॉलोइंग स्टेटमेंट को कंसीडर करो, ये फंक्शन हमेशा कंटिन्यूअस है, यस ट्रू है। क्यों? क्योंकि जो पॉलिनोमियल फंक्शन होते हैं ना वो हमेशा क्या होते हैं बच्चों, कंटिन्यूस होते हैं। Polynomial functions are always continuous. तो ये स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। ये स्टेटमेंट कहता है ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है at all integral values of x, yes ये भी सही है। अच्छा ये लिखा आएगा एग्जाम में, वेयर ये जो ब्रैकेट है ये किसको डिनोट करती है, this denotes the greatest integer function, ठीक है। ये स्टैंडर्ड ब्रैकेट नहीं होती बल्कि एग्जामिनर को लिखना पड़ता है। तो ये भी सही कह रहा है कि x की जितने भी इंटीग्रल वैल्यूज होती है वहां पे ये फंक्शन कंटिन्यूस नहीं होता, तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू है। तीसरा, ये कहता है कि एफ एक्स ये दे रखा है, ये कंटिन्यूअस है वन के ऊपर और टू के ऊपर सिर्फ, बाकी नहीं है। मैं कहता हूँ नहीं, ऐसा नहीं है। ये अकेला फंक्शन कैसा है बताओ, हमेशा कंटिन्यूअस, ये भी हमेशा कंटिन्यूअस। तो एफ एक्स तो इन दोनों का क्या है, सम है। दो कंटिन्यूअस फंक्शन का जो सम होता है वो भी हमेशा क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है। बट ये कहता है सिर्फ वन पे और टू पे कंटिन्यूअस होता है। मैं कहता हूँ नहीं, ये तो हमेशा कंटिन्यूअस होता है। तो ये स्टेटमेंट क्या होगी बच्चों, फॉल्स होगी, ठीक है। ये कहता है कंटिन्यूअस नहीं है जीरो के ऊपर। मैं कहता हूँ बिल्कुल सही कह रहे हो आप, क्योंकि जीरो के ऊपर बताओ ये लिमिट कोई एग्जिस्ट करती है क्या? मैंने कितने क्वेश्चन लिमिट में आपको करवाए हैं ऐसे कि ये लिमिट आपकी एग्जिस्ट नहीं करती। क्यों? क्योंकि जीरो से बड़ी वैल्यू लोगे तो मोड एक्स एक्स के साथ खुलेगा, मतलब एक्स बाई एक्स वन हो जाएगी। राइट हैंड लिमिट क्या आ जाएगी बच्चों, वन, और लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ जाएगी, माइनस वन। तो दोनों इक्वल नहीं आई तो फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट ही नहीं करती, लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती तो फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं होता। पहली दो स्टेटमेंट करेक्ट है। क्या पूछ रखा है, which of these statements is और आर करेक्ट. कौन सी है बच्चों, कौन सी पहली दो करेक्ट है और पहली दो करेक्ट है और अगली दोनों क्या है, इनकरेक्ट है। नहीं नहीं, ये भी तो करेक्ट है ना, सॉरी सॉरी सॉरी, ये लिख रखा है not continuous at x equal to zero. मैं कहता हूँ यस सही है ये वन टू और फोर, देखो one two and four only, ये क्या है बच्चों, करेक्ट है। Question number twenty two, twenty two में देखो ये फंक्शन कहता है कंटिन्यूअस है कब, आप मुझे बताओ। एफ एक्स क्या है यहाँ पे, two x minus mod x है ना, टू एक्स क्या होता है बताओ, हमेशा कंटिन्यूअस होता है। क्यों होता है ये, क्योंकि ये एक क्या है बच्चों, पॉलिनोमियल फंक्शन है, और ये ये भी हमेशा कंटिन्यूअस होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये बच्चों एक क्या है, मॉडुलस फंक्शन है। और मैंने आपको क्या बताया था एल्जेब्रा ऑफ कंटिन्यूअस फंक्शन में कि दो कंटिन्यूअस फंक्शन का डिफरेंस भी हमेशा क्या होगा बच्चों, कंटिन्यूअस होगा, ठीक है। ऑलवेज कंटिन्यूअस, ऑलवेज कंटिन्यूअस का मतलब होता है एक्स की वैल्यू कुछ भी पुट कर लो, ये हमेशा क्या होगा बच्चों, कंटिन्यूअस होगा। तो for all values of x. Question number twenty three, ये फंक्शन कहता है कंटिन्यूअस है जीरो के ऊपर, तो के बताओ। देखो x इक्वल टू जीरो के ऊपर फंक्शन की डायरेक्ट वैल्यू तो के है, लिमिटिंग वैल्यू और निकाल दो, है ना, यानी कि लिमिट और निकाल दो बस इसके ऊपर। तो ये कौन सी फॉर्म है बताओ, जीरो बाय जीरो फॉर्म है, तो लोपिटल लगा दो। साइन एक्स का derivative cos x plus x का फर्स्ट सेम सेकंड का derivative plus second same first का डेरिवेटिव। अब तो जीरो बाय जीरो फॉर्म नहीं है, एक्स को क्या पुट करो बच्चों, जीरो, कोस जीरो वन, ये zero, cos zero one divide by one यानी कि टू, और ये टू किसके इक्वल होना चाहिए बताओ, के के, के की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, टू आ गई। आसान सा क्वेश्चन था। देखो आगे क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में देखो फिर वही आ गया, ये फंक्शन क्या है, कंटिन्यूस है, तो के की वैल्यू बताओ बच्चों, इसकी लिमिट क्या होगी। ये तो ओरल क्वेश्चन है, x goes to zero sine five x upon three x, ये लिमिट किसके इक्वल होती है बच्चों, फाइव बाय थ्री होती है ना, और ये x की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, के, तो के कितना होना चाहिए आपका, फाइव बाय थ्री होना चाहिए। अब ये देखो इस क्वेश्चन में क्या बोलता है, वही ये function minus pi by six पे क्या है, कंटिन्यूस है, तो इस पे तो फंक्शन की वैल्यू क्या है, के, लिमिट और निकाल दो सिर्फ आप, limit x goes to minus pi by six root three sine x और plus cos x divide by x plus pi by six. बच्चों इसमें आप x को पाई बाय सिक्स पुट करोगे ना तो ये कौन सी फॉर्म है, जीरो बाय जीरो फॉर्म, तो इसमें लोपिटल लगाओ, इसमें आप लगा दो L'Hopital, root three sine x का डेरिवेटिव कोस एक्स और कोस एक्स का डेरिवेटिव बच्चों कितना, माइनस साइन एक्स, और ये कितना हो गया वन बस। अब तो जीरो बाय जीरो फॉर्म है ही नहीं। आप x को क्या पुट करो ध्यान से, minus pi by six, x को पुट करो minus pi by six, cos minus theta positive cos theta ही होता है ना, और पाई बाय सिक्स कितना होता है थर्टी, माइनस माइनस प्लस, क्योंकि sine minus theta minus sine theta होता है, साइन थर्टी, तो कोस थर्टी कितना होता है बच्चों, root three by two, sine thirty कितना होता है वन बाय टू। तो आप क्या करो, के की वैल्यू बतानी है ना आपको, इसको सोल्व करो, तो ये कितना आ गया आपका cos thirty minus pi by six put करोगे, ये एक बार मैं चेक कर लेता हूँ क्या किया है, रूट थ्री, ये यहाँ पे रूट थ्री चाहिए था अपने को, है ना, मैं गलती से रूट टू लिख गया, तो ये रूट थ्री है, ये क्या है रूट थ्री है, तो ये कितना आ गया three by two plus one by two यानी कि फोर बाय टू, और फोर बाय टू का मतलब क्या होता है बच्चों टू। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा ना, आसान सा क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन देखो, इसमें आपको फंक्शन कंटिन्यूस दे रखा है एक्स इक्वल टू जीरो पे, तो के की वैल्यू बतानी है, तो के किसके इक्वल होगा बताओ, फंक्शन की जो लिमिटिंग वैल्यू होगी एक्स इक्वल टू जीरो पे, और फंक्शन ये है। अब मैंने आपको इतनी बार बता रखा है, या तो इसमें लोपिटल लगा दो, या एक मैंने आपको डायरेक्ट थ्योरम बता रखी है ना, चाहे इसको वेरीफाई कर लो आप लोपिटल से, और चाहे इसको सीधा याद रखोगे तो बहुत ही आसान है। इसका आंसर वन बाय टू होता है, बट पहचानो इसका मतलब क्या होता है, ये जो एंगल है उसका स्क्वायर यहाँ होना चाहिए, ठीक है, और ये जीरो को अप्रोच करना चाहिए। अब बताओ ऊपर क्या है, फोर एक्स स्क्वायर है ना, सॉरी फोर एक्स है, तो नीचे क्या होना चाहिए बताए, फोर एक्स का होल स्क्वायर होना चाहिए, और फोर एक्स का होल स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, लेकिन मेरे पास तो सिर्फ एट एक्स स्क्वायर ही है। मैं क्या करूंगा फिर टू से मल्टीप्लाई करूंगा ऊपर और टू से नीचे, ये ऊपर वाला टू तो चला जाएगा बाहर, समझ रहे हो आप मेरी बात, और ये क्या आ गया आपका सिक्सटीन एक्स स्क्वेयर और ये लिख दो इसको फोर एक्स का होल स्क्वेयर। अब बताओ इसका आंसर कितना होता है? वन बाय टू। आंसर कितना आ गया फाइनली? वन। तो के की वैल्यू कितनी आ गई आपकी? वन आ गई। ऐसे ये क्वेश्चन है, फ़ंक्शन कंटिन्यूस है आपका वन के ऊपर, तो के की वैल्यू बताओ। तो बच्चों यहाँ पे एक्स को वन पुट कर दो और यहाँ पे तो एक्स को वन पुट करोगे तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं, तो के कितना आ गया आपका? फोर आ गया। आसान सा क्वेश्चन था ये तो। के कितना आ जाएगा बच्चों? फोर आ जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन है, के की वैल्यू बताओ जिससे ये फ़ंक्शन ज़ीरो पे क्या हो जाए? कंटिन्यूस। तो एक बार x को यहाँ पे ज़ीरो पुट करो और एक बार x को यहाँ पे ज़ीरो पुट करो। अब तो ऐसे क्वेश्चन आप ओरली सोल्व कर सकते हो। के की वैल्यू कितनी आ गई आपकी? One by two, option number B आ जाएगा। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन, ये कंटिन्यूस है ज़ीरो के ऊपर, तो के बताओ। फिर मैं ये बताओ मेरे को, यहाँ पे आप x की वैल्यू ज़ीरो पुट करो और यहाँ पे आप x की वैल्यू ज़ीरो पुट करो, तो क्या आ गया बच्चों? K is equal to k आ गया। इसका क्या मतलब होता है? K is equal to k का मतलब होता है ये फ़ंक्शन कंटिन्यूस तभी होगा जब k और k क्या हो? इक्वल। और k और k तो आप मेरे को बताओ हमेशा इक्वल होते हैं। k और k तो हमेशा इक्वल होते हैं, यानी कि k कोई भी रियल नंबर आपका आंसर हो सकता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देके बताता हूँ, आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट या राइट हैंड लिमिट आ जाती है टू के प्लस वन और एक आ जाती है थ्री के माइनस के फाइव। तब आप ये नहीं कहते कि k की कुछ भी वैल्यू पुट कर लो, नहीं, तब आप ये कहते हैं कि सर k की वैल्यू सिर्फ यहाँ पे आप सेवन सिक्स ही पुट कर सकते हो, है ना, तभी ये कंडीशन ट्रू होगी। But k is equal to a तो हमेशा ही ट्रू होती है ना, मतलब k को आप कुछ भी रियल नंबर पुट कर दो, ये कंडीशन हमेशा ही ट्रू होगी। K और k क्या होते हैं? इक्वल। अब ये देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी, आपको वही फंक्शन क्या दे रखा है? कंटिन्यूअस, तो आपको k की वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो आप ये जो डायरेक्ट वैल्यू है वन बाय टू, इसको इक्वल पुट कर दो लिमिटिंग वैल्यू के, वन माइनस कोस के एक्स और अपॉन में एक्स साइन एक्स। अब बात सिर्फ इतनी सी है कि ये लिमिट कैसे सोल्व करें। मैं कहता हूँ ये साइन एक्स है ना, इसके नीचे एक्स लगा दो और इसके नीचे क्या लगा दो, ऊपर भी क्या लगा दो एक्स, क्योंकि limit x goes to zero sine x by x तो क्या होता है बच्चों? वन, तो इसको तो पिक्चर से हटाई दो, क्वेश्चन सिर्फ इतना बच गया। और ये मैंने फिर अभी तो आपको बताया था कि ये जो यहाँ पे के एक्स है ना, तो इधर भी क्या होना चाहिए, के एक्स का स्क्वायर होना चाहिए, है ना, क्या होना चाहिए, के स्क्वायर एक्स स्क्वायर। तो मैं के स्क्वायर अपनी तरफ से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, के स्क्वायर को मैं बाहर भी मल्टीप्लाई कर देता हूँ, बताओ ऐसे एक ही बात है ना, क्योंकि के तो कांस्टेंट है।
अब आप इसको क्या लिखते हो? One minus cos k x upon k x, k square x square, ये आ गया है ना, ये हो गया। अब बताओ मेरे को इसका आंसर क्या होता है? इस इसका सिर्फ आंसर वन बाय टू होता है ना, इसका आंसर क्या होता है बच्चों? वन बाय टू। तो फंक्शन की लिमिटिंग वैल्यू आ गई के स्क्वायर बाय टू, ये लिख दिया मैंने के स्क्वायर बाय टू। और फंक्शन की एग्जैक्ट वैल्यू कितनी है बच्चों? वन बाय टू। तो क्या आ गया? K is equal to k square equal to one, तो के की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? प्लस माइनस वन आएगी ना, के की वैल्यू कितनी आएगी? प्लस माइनस वन। और यही अपने इस क्वेश्चन का आंसर है। तो ये थर्टी अच्छे क्वेश्चन थे कंटिन्यूटी के। अगर लिमिट्स आपको अच्छे से आता है ना तो कंटिन्यूटी आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा।